गाइस फाइनली jee mains का पहला attempt खत्म हो चुका है एंड मैं बहुत ज़्यादा ईगर हूँ ये जानने के लिए कि तुम्हारा पहले attempt का एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ो, अभी जाके नीचे कमेंट करके बताओ कि how was experience for you. नाम श्योर कि तुम्हें से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका पहला attempt अच्छा नहीं गया होगा। वेल, इस चीज़ को मेरे से ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता क्योंकि मेरा पहला attempt बहुत ख़राब गया था और उस टाइम पे तो एक ही attempt हुआ था। अब इतना ख़राब preparation था कि मैंने मेंस क्लियर तो कर लिया था बट एडवांस क्लियर नहीं कर पाया था और इसलिए मुझे ड्रॉप लेना पड़ा और फिर ड्रॉप ईयर में मैंने मेंस एडवांस दोनों क्लियर किया। बट थैंकफुली तुम्हारे पास अभी ये ऑप्शन है कि तुम एक और attempt इस साल भी दे सकते हो। बट स्टिल अगर तुम पूरी जी जान लगा के preparation करते हो तो ऐसे केस में अगर तुम्हारा attempt अच्छा नहीं जाता है तो ऑफकोर्स दुख तो होता ही है। और अगर तुम ऐसे बच्चे हो जिसका preparation अच्छा था नहीं and still you are thinking कि यार second attempt में फोड़ दूंगा, तो भी तुम सही वीडियो में लैंड कर रहे हो। और तुम ऐसे बच्चे हो जिसने पहले attempt पे बिल्कुल फोकस नहीं किया था और तुम दूसरे attempt के भरोसे ही हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि तुम्हारे लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग बातें बताने वाला हूँ। नाउ अगर तुमने preparation करा था तो I am damn sure कि तुम थोड़े से डिमोटिवेटेड होगे एंड तुम्हारा सैडनेस पीक पे होगा। एंड क्योंकि तुमने इतनी मेहनत करी थी, I am damn sure कि तुम में से बहुत बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये लग रहा होगा कि भाई इतना मेहनत किया था मैंने, स्टिल मेरा सिलेक्शन नहीं होने वाला इस बार, तो क्यों मैं इतना मेहनत करूँ, second attempt भी जाने दो बाहर में, मुझे पढ़ना ही नहीं है। लेकिन गाइज preparation छोड़ना कभी सोल्यूशन नहीं होता। ज़रा सोच के देखो, अगर मैंने पहले attempt के बाद ये सोच लिया होता कि मेरा एडवांस मेंस निकल ही नहीं सकता और मैंने अगर ड्रॉप नहीं लिया होता तो क्या मुझे कभी लाइफ में iit दिल्ली मिलता? मैं जा पाता iit दिल्ली? नहीं जा पाता। सो, जो हुआ उसको पास समझ के भूल जाओ एंड second attempt में अपना जी जान लगा दो। मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जो कि पहले attempt में कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाते हैं और उसके बाद second attempt में 170 टू 180 मार्क्स ले आते हैं। तो ये पॉसिबल तो है, बहाना मत देना, बस तुम्हारी strategy सही होनी चाहिए। लेकिन इससे पहले कि मैं तुमको कोई भी strategy बताऊँ, तुम कोई भी strategy बनाओ, तुम्हें सबसे पहले एनालिसिस करना पड़ेगा तुम्हारे पहले attempt का। अगर तुमने अच्छे से preparation करके एग्जाम दिया था तो भी तुम्हारे मार्क्स अच्छे नहीं आए या फिर इवन कट ऑफ क्लियर नहीं हुआ, तो उसका कोई रीजन तो होगा ना कि वो रीजन क्या है, ये तुमको पता होना चाहिए। क्योंकि अगर तुमको ये रीजंस पता नहीं होंगे तो तुम अपने दूसरे attempt में भी सेम गलतियों को वापस से रिपीट करोगे एंड फिर से तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा, फिर से कम मार्क्स आएंगे एंड फिर से तुम सैड हो जाओगे। तो गलतियों को रिपीट नहीं करना है और उसका पहला स्टेप ये है कि गलतियों को आइडेंटिफाई करना है। And before we talk about anything, I just want to tell you guys that तुम बहुत लकी हो, इस चीज़ को एक्सेप्ट करो, क्योंकि आज की डेट में तुम्हारे पास सेम ईयर में एक से ज़्यादा अटेम्प्ट अवेलेबल है। अदरवाइज मेरे टाइम में अगर एक attempt खराब होता था ना तो एक साल ड्रॉप लेना पड़ता था, एक साल। जस्ट थिंक अबाउट दिस। तो प्लीज़ सैड मत हो, ग्रेटफुल हो एंड आगे बढ़ो। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है कि एनालाइज करना है तुम्हारा jee mains के पेपर को कि आखिर वो क्या चीज़ें थी जिसमें तुमने गलतियां करी होंगी। अब कुछ टाइम में तुमको आंसर की भी मिल जाएगा, बट उसका वेट मत करो। अगर तुमने पेपर दिया है तुमको पता होगा कि क्या चीज़ें तुमको आती थी और एग्जाम हॉल में जाके क्या गलतियाँ हो गई, क्यों तुमने वो question छोड़ दिया। अब जो कुछ कॉमन मिस्टेक्स होते हैं एग्जाम में वो तुमको मैं बताता हूँ। चेक करो कि इसमें से कौन से मिस्टेक्स तुमने करे। कैटेगरी वन, सिलेबस कंप्लीट नहीं था, कुछ ऐसे चैप्टर से question आ गया जो तुमने पढ़ा ही नहीं था। कैटेगरी टू की पढ़ा था बट प्रैक्टिस अच्छे से नहीं हुई थी इसलिए question नहीं बना। कैटेगरी थ्री की calculation mistakes बहुत सारे हो गए, question आता था, टॉपिक भी पढ़ा था, बट जो छोटे मोटे एरर्स होते हैं ना कैलकुलेट करने के टाइम वो इतने ज्यादा हो गए कि क्वेश्चन गलत हो गए। एंड कैटेगरी नंबर फोर की दिमाग ही नहीं चला एग्जाम में, इतना प्रेशर ले लिया मैंने कि पढ़ के गए थे, सब कुछ आता था, बट एग्जाम हॉल में जब क्वेश्चन देखा इतना प्रेशर आ गया यार, मेन्स का एग्जाम है, मेन्स का एग्जाम है, कि क्वेश्चन ही नहीं बन रहे थे। I am damn sure कि इसके अलावा भी कई सारे रीजंस हो सकते हैं जिसके कारण तुम्हारा पेपर खराब गया होगा, बट जो प्राइमरी रीजंस होते हैं वो यही फोर होते हैं। एंड सबसे पहले आपको इन्हीं चारों रीजंस पे काम करना चाहिए अगर वो आपके केस में भी फॉल कर रहा है तो। अब देखो second attempt में हम बस एक चीज़ चेंज करेंगे अपने strategy में कि अपने हम पहले अटैम्प्ट के एक्सपीरियंस का यूज़ करके strategy बनाएंगे। जब तुमने पहले अटैम्प्ट में मेंस दिया था तुमको पता नहीं था कि एक्चुअली एग्जाम टेम्परामेंट क्या होता है, एक्चुअल वो प्रेशर क्या होता है, तुमने कभी फील ही नहीं किया था। मॉक टेस्ट दिया होगा but mock test mock test ही होता है, बट एग्जाम हॉल में जो तुम फील करते हो ना that's totally different. But now that you know of that pressure, you know कि अब तुमको कैसे strategy बनानी है। तो इस वीडियो में तुमको मैं जो भी बता रहा हूँ इसके साथ साथ तुमको अपना एक्सपीरियंस कंबाइन करके एक strategy बनानी है और उसको एग्जीक्यूट करना है। अब एग्जाम्पल के लिए चलो हम देखते हैं कि कैसे एक एक मिस्टेक्स को तुम सॉल्व कर सकते हो ताकि तुमको फायदा हो सके। कैटेगरी नंबर वन की तुम्हारा सिलेबस ही खत्म नहीं हुआ था उस टॉपिक से क्वेश्चन आ गया। देखो अगर तुम्हारे पास अभी एग्जाम में एक दो महीने बचे हुए हैं तो it's not possible for you once again कि तुम पूरा सिलेबस फिर से खत्म कर लो अगर तुमने नहीं किया था फर्स्ट अटैम्प्ट में तो। Of course it's tough, but तुम एक चीज़ कर सकते हो। वो एक चीज़ ये होता है कि तुम उन चैप्टर्स के बेसिक्स को क्लियर कर सकते हो। इतना बेसिक कि अगर उससे कोई ईजी क्वेश्चन आ जाए तुम उसको क्लियर कर सको, तुम उसको सॉल्व कर सको। फॉर एग्जाम्पल केमिस्ट्री में ना जनरली बहुत डिटेल में क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं, वो तुमको बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस पूछते हैं, बहुत ही फॉर्मूला बेस्ड होता है, बहुत ही रटने वाली चीज़ें होती हैं। तो अगर तुमने उन चैप्टर्स पे कमांड कर लिया जिसको कि तुमने बिल्कुल ही छोड़ रखा था फर्स्ट अटैम्प्ट में केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट्स में, तुम अच्छे से फोड़ सकते हो second attempt में। तो क्या रिकमेंडेशन है, अगर आपके ऐसे चैप्टर्स हो कि आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, आप डिटेल में मत जाओ क्योंकि टाइम नहीं है, बट उनके बेसिक्स डेफिनेटली कर लो, फॉर्मूलाज डेफिनेटली देख लो क्योंकि फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं। कैटेगरी नंबर टू, अगर आपने प्रैक्टिस इनफ नहीं करी इसलिए आपसे क्वेश्चंस बन नहीं रहे थे, आपको थियोरेटिकली सब कुछ पता है बट आपसे क्वेश्चंस नहीं बन रहे थे क्योंकि आपको लगा कि यार थियरी थियरी पढ़ के हो जाएगा। देखो भाई मेंस का एग्जाम वो बोर्ड का एग्जाम नहीं है, ठीक है, तो कितना भी ईजी हो एज कम्पेयर टू एडवांस, वहाँ पे तुमको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल बेस्ड, तो ऑफकोर्स तुमको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। अब अगर तुम ऐसे बच्चे जिन्होंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं किया था तो बहुत कम टाइम है जो तुम बेस्ट चीज़ कर सकते हो वो ये होता है कि तुम previous year questions paper solve कर लो। जिस ऑर्डर में मैं बोल रहा हूँ उसी ऑर्डर में करना, पहले प्रीवियस ईयर पेपर, फिर एनसीईआरटी, फिर कोचिंग का मॉड्यूल एंड फिर किसी और बुक को हाथ लगाना। अगर तुमने पहले अटैम्प्ट में ही क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के अच्छे से कर रखे थे तो तुम एनसीईआरटी पे ज़्यादा फोकस करो। अगर तुमने एनसीईआरटी और पीवाईक्यू दोनों अच्छे से कर रखा था तो तुम अब किसी कोचिंग के मॉड्यूल को कर सकते हो।
ओके, ध्यान सुनना, अपना एक सीक्रेट शेयर करने जा रहा हूँ, किसी को बताना मत। जब मैं iit दिल्ली के फर्स्ट ईयर में था ना, तो मुझे एक सीनियर पे क्रश था। तो क्योंकि वो सीनियर थी तो मैंने कुछ किया नहीं, ऐसे भी क्या ही कर लेता। बट अब जाके फाइनली मैंने उस टाइम के सारे फीलिंग्स को एक सॉन्ग में डाला है। सॉन्ग का नाम है दिल बेसब्र, जो कि कल रात को रिलीज हो चुका है। हाँ, मैं गाना भी गाता हूँ, म्यूजिशियन हूँ after graduating from IIT Delhi. Definitely check out that song in case you ever had a crush on someone. Link description में है। बहुत ही हैप्पी, बहुत ही पॉजिटिव सॉन्ग है, सुन के मजा आ जाएगा तुम्हारे preparation में भी। Check it out, link is in the description. अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
Number three, calculation mistakes exam में हुआ है। अगर तुम्हारा कैलकुलेशन मिस्टेक हुआ है तो उसका एक ही बहुत ही बेसिक सोल्यूशन है कि I hope कि तुम जब घर में पढ़ाई कर रहे हो तो वहाँ पे तुम कैलकुलेटर यूज़ नहीं कर रहे हो।
प्लीज़ कैलकुलेटर यूज़ मत करो। एंड घर में जब तुम कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चंस बनाते हो ना तो टाइम कम कर दो। फॉर एग्जांपल तुमको पता है कि उस क्वेश्चन को बनाने के लिए तुमको दस मिनट लगेंगे क्योंकि वो बहुत लेंदी क्वेश्चन है, तो जब तुम घर पे उसको अटेम्प्ट कर रहे हो तो तुम उसको ट्राई करो पाँच मिनट में सॉल्व करने का, सात मिनट में सॉल्व करने का, क्योंकि जब तुम कम टाइम में उन क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तुम्हारा दिमाग उसको यूज टू हो जाएगा कि कैसे प्रेशर के अंडर सही कैलकुलेशन करें। तो जितना भी टाइम लगने वाला है तुमको पेपर को सॉल्व करने में, टाइम कम कर दो एंड तब जाके प्रैक्टिस करो, तुम्हारा calculation mistake exam में नहीं होगा। एग्जाम में जनरली calculation मिस्टेक होता है इसलिए क्योंकि तुमको थोड़ा प्रेशर होता है कि जल्दी से खत्म करना है और भी क्वेश्चन है। बट अगर तुम घर में टाइम कम करके सॉल्व करो तो वही सेम प्रेशर घर पे भी फील कर सकते हो और कैलकुलेशन अच्छा करने का आदत डाल सकते हो। ना पॉइंट नंबर फोर कि दिमाग नहीं चल रहा था तुम्हारा एग्जाम हॉल में क्योंकि तुमको बहुत प्रेशर फील हो रहा था। इसका एक ही सोल्यूशन है कि तुमको same type of exam environment अपने घर पे क्रिएट करना पड़ेगा और ज़्यादा टेस्ट देने होंगे। अब बोलोगे यार भैया घर पे एग्जाम एनवायरनमेंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं? Bro like I said in the previous example, तुमको सबसे पहले टाइम कम करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम मान लो एग्जाम हॉल में जा रहे हो, तुम्हारे पास तीन घंटे का पेपर है, तो तुमको तीन घंटे का पेपर वहाँ पे तुम कितना एस्टिमेट करके चलते होगे? मैंने पुराने वीडियोस में बताया कि तीन घंटे का पेपर तीन घंटे में सॉल्व नहीं करना होता है, उसको ढाई घंटे में अटैम्प्ट करने की कोशिश करनी होती है, ताकि जो लास्ट का हाफ आवर है इसमें तुम कुछ और अच्छे से रिवाइज कर सको, देख सको कि क्या और बेटर तुम सॉल्व कर सकते हो पेपर में। बट जब तुम घर में मॉक टेस्ट दे रहे हो तुम उसको ढाई घंटे में भी सॉल्व मत करो, तुम उसको दो घंटे पंद्रह मिनट या फिर दो घंटे में सॉल्व करने की कोशिश करो। तुम बोलोगे यार भैया दो घंटे में लेकिन क्यों करना है, कैसे करना है, दो घंटे में थोड़ी होगा, तो तीन घंटे का पेपर है। ब्रो दो घंटे में वो सॉल्व नहीं होगा, बट तुमको ये जो प्रेशर फील होगा ना जब तुम घर पे सॉल्व करोगे कि यार दो घंटे में मुझे पूरा पेपर सॉल्व करना है, वो प्रेशर इक्विवेलेंट होगा एग्जाम हॉल के प्रेशर के, क्योंकि एग्जाम हॉल में तुम्हारे पास उसी चीज़ को सॉल्व करने के ढाई घंटे होंगे एंड घर पे क्योंकि सिर्फ दो घंटा है तुमको एक प्रेशर फील होगा। एंड अगर तुम उस प्रेशर को यूज टू हो जाते हो तो तुम एग्जाम हॉल में जो एक्चुअल प्रेशर होगा उसको भी हैंडल कर पाओगे। तो this is the only way कि जब तुम घर पे पेपर सॉल्व कर रहे हो, मॉक टेस्ट दे रहे हो, तो दो घंटे में सॉल्व करने की कोशिश करो, दो घंटे मैक्सिमम दो घंटे पंद्रह मिनट या फिर चलो ढाई घंटे में सॉल्व करने की कोशिश करो। एंड बीच में कुछ आलतू फालतू चीज़ें नहीं करनी, ये नहीं कि बीच में मैगी खाने चले गए हैं, सब्ज़ी लाने मम्मी ने बोल दिया सब्ज़ी लाने चले गए हैं, टाइम पास कर रहे हैं, वॉशरूम चले गए, वहीं बैठ गए दो घंटे, ये सब चीज़ें नहीं करनी है। एक बार पेपर सॉल्व करने बैठो तो सॉल्व करके ही उठो, यही तुम्हारा strategy होना चाहिए अभी। अब इन चारों मिस्टेक्स के अलावा तुमने अगर कोई और अलग मिस्टेक की है कि नहीं भैया ये चारों मिस्टेक्स तो मैंने नहीं की है, बट एक अलग मिस्टेक था जिसके कारण जो है ना मेरा रिजल्ट खराब हुआ है एंड पता नहीं मैं उस मिस्टेक को कैसे सॉल्व करूँ, तो प्लीज़ उस मिस्टेक को नीचे कॉमेंट करो। आई डेफिनेटली ट्राई कि मैं रिप्लाई करूँ कि इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है ताकि तुम अगले अटैम्प्ट में उसको रिपीट ना करो। और जब ऐसे बच्चे, जब ढेर सारे बच्चे तुम लोग में, और जब तुम में से ढेर सारे बच्चे अपने अपने मिस्टेक्स को नीचे डालेंगे उन सबको मैं रिप्लाई करूंगा, तो जस्ट इमेजिन कि सारे मिस्टेक्स का सोल्यूशन ऑलरेडी तुमको नीचे मिल चुका होगा। तो please even if you are someone जिसको कि नहीं पता तुमने क्या मिस्टेक किया इस वाले मेंस में, कमेंट सेक्शन को ज़रूर गो थ्रू करना, क्योंकि I am damn sure कि तुम दूसरे की गलतियों से भी बहुत कुछ सीख पाओगे ताकि तुम अपने अगले अटैम्प्ट में फोड़ सको। एक और राज की बात बताता हूँ कि मैक्सिमम कमेंट्स का रिप्लाई जो मैं करता हूँ ना, वो मैं वीडियो अपलोड होने के जस्ट बाद जो कमेंट्स आते हैं ना तभी करता हूँ। तो अगर तुम बेल आइकन अभी ऑन कर देते हो तो फिर जब भी वीडियो आए तभी क्वेश्चन पूछ लिया करो, तुरंत तुमको रिप्लाई मिल जाएगा, तुरंत तुमको फायदा हो जाएगा। तो बेसिकली इन गलतियों को अवॉइड करना है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ और चीज़ें फॉलो करनी है जो कि हमने पहले बताया था आपको कि एग्जाम के लास्ट मंथ में आपको क्या अलग करना होता था कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा जा सके। उनको एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ ताकि तुम अच्छे से preparation कर सको। नंबर वन, टाइम टेबल। तुम्हारे पास एक फिक्स्ड टाइम टेबल होना ही चाहिए। You can not be like कि हाँ कल सुबह उठ के पढ़ लेंगे, कल सुबह उठ के फिजिक्स पढ़ना है, कितने बजे पढ़ना है पता ही नहीं है, क्या पढ़ना है पता ही नहीं है, ये सब रैंडम चीज़ें नहीं करनी है। तुम हर रोज़ रात को ना सोने से पहले अगले दिन का प्लान बना के रख लो कि भाई इतने बजे उठना है, इस चैप्टर को पढ़ना है, इतने क्वेश्चंस बनाने हैं, इतने से इतने बजे तक पढ़ना है, ये न्यूमेरिकल्स बनाने हैं, इस बुक को पढ़ना है, यहाँ से रिवीजन करना है। सब कुछ अगर तुमको पहले से पता होगा ना, तुम्हारा जो दिन होगा सुबह उठ के तुम क्लूलेस नहीं होगे। ये नहीं कि हाँ यार अभी सो के उठे आज फिजिक्स पढ़ना है, नहीं भाई, तुमको एकदम पता होना चाहिए कि सो के उठे, चलो आज फिजिक्स पढ़ना है, ये वाला चैप्टर है, ये वाला बुक खोलना है, ये वाला क्वेश्चन करना है। तो जब इस माइंडसेट से उठोगे ना, तुम्हारा दिन बहुत अच्छा जाएगा, तुम बहुत ही मोटिवेटेड रहोगे। तो plan your day before sleeping and then follow the routine that you have plan last night the entire day. अब बहुत लोग ऐसे भी होंगे जिनका boards का एग्जाम भी अब आने वाला होगा, तो दोनों को मैनेज करने में थोड़ा टफ होगा, तो अब तुम्हारा रूटीन उसके अकॉर्डिंग बनना चाहिए। Do let me know if you want me to make a video around कि boards को और मेंस के second attempt को साथ में कैसे मैनेज करें। I will definitely try to make one. Now point number two, revision from short notes and formula notebook. अभी के केस में तुम जो तुम्हारा मास्टर नोट्स होगा कि एकदम सब कुछ लिखा हुआ है उसमें, जितना भी टीचर ने पढ़ा है उसको तुम एक एक लाइन नहीं पढ़ सकते, बुक्स को नहीं पढ़ सकते। तो जो हमारा जो बेसिक नोट्स है ना, सबसे पहले उसको पढ़ो एंड उसके बेसिस पे P Y Q N C E R T बनाने की कोशिश करो। लाइन बाय लाइन पढ़ने बैठोगे मेन नोट्स को तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, कोई फायदा नहीं होगा। अगर तुमने अब तक शॉर्ट नोट्स ही नहीं बनाए, फॉर्मुला शीट ही नहीं बनाई, तो कोई बात नहीं, मैंने चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है। आई वोंट से कि तुम अभी पूरा एकदम सिलेबस का बनाने के लिए बैठ जाओ शॉर्ट नोट्स वगैरह, बट प्लीज़ उस वीडियो को देख लेना, ताकि अगर तुम कुछ नया पढ़ रहे होगे, कुछ भी ऐसा पढ़ रहे होगे जो कि तुमने पहले मिस कर दिया होगा, फिर कुछ भी रिविजन कर रहे होगे, तो उससे पॉइंटर जो तुम नोट करोगे फॉर फाइनल रिविजन, उसके लिए फ़ायदा हो जाएगा। तो must watch the short notes वाला वीडियो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या फिर आई कार्ड पे क्लिक कर लेना। Point number three, of course mock test तुमको बहुत सारे देने हैं। मॉक टेस्ट जैसा कि तुमको मैंने पहले बताया, एग्जाम एनवायरनमेंट क्रिएट करके देना है, कैसे क्रिएट करना है मैंने ऑलरेडी बता दिया। इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट भी मत देना कि एक्चुअली पढ़ने का टाइम नहीं बच रहा है, और बहुत कम मॉक टेस्ट भी मत देना। आइडियली तुम इतना ही मॉक टेस्ट दो जितना का तुम अच्छे से एनालिसिस कर सकते हो कि हाँ यार जो गलतियाँ की मैंने उसको सॉल्व कर लिया, सीख लिया। और एट द सेम टाइम तुमको ये मेक श्योर करना है कि जो भी गलतियाँ आज के मॉक टेस्ट में कर रहे हो वो गलतियाँ कल के मॉक टेस्ट में रिपीट नहीं होनी चाहिए। अगर तुम गलतियों को रिपीट कर रहे हो तो मत दो मॉक टेस्ट, तुम बस टाइम वेस्ट कर रहे हो, बेवकूफ़ बना रहे हो खुद को और कुछ नहीं कर रहे हो। तो गलतियाँ रिपीट नहीं होनी चाहिए, नई गलतियाँ करो ना यार। तो मॉक टेस्ट में जीरो भी लाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तुमको बस ये मेक श्योर करना है कि इस वाले मॉक टेस्ट की गलतियों को अगले वाले मॉक टेस्ट में रिपीट नहीं करना है। जस्ट इमेजिन अगर तुमने एग्जाम से पहले दस मॉक टेस्ट दे दिए, सब मॉक टेस्ट में तुमने गलतियों को सुधार लिया, तो एग्जाम हॉल में अगर उन मॉक टेस्ट में से एक भी क्वेश्चन आ गया तुमसे गलत नहीं होगा। तो मॉक टेस्ट का फ़ायदा उठाओ एंड वो तभी उठा पाओगे अगर उसको अच्छे से एनालाइज करोगे एंड गलतियों को रिपीट नहीं करोगे। And point number four, of course अगर तुमने पहला attempt दे रखा है, तुमको पता है कि तुमने किस टॉपिक से क्वेश्चंस को मिस करा है, तो प्लीज़ उन टॉपिक पे अच्छे से फोकस करो, because you don't want to commit the same mistakes again again and again. और इन सब के साथ साथ एक राइट माइंडसेट को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर तुम अभी ठान लोगे कि यार तुमसे निकल सकता है second attempt में, तो तुम निकाल लोगे। अगर तुम ये सोचोगे कि अरे नहीं यार अब तो हो नहीं पाएगा, बस पढ़ लेता हूँ बिकॉज भैया बोल रहे हैं, तो फिर नहीं होने वाला। तुमको अपने उसी मोटिवेशन को वापस लाना होगा जिससे कि तुमने preparation शुरू करी थी। एंड भूल जाओ यार, एक एग्जाम गया ना, भगवान ने दिया दूसरा चांस। अच्छे जो करने वाले होते हैं करके निकल जाते हैं, बोलने वाले बोलते रहते हैं, ठीक है। तो अपना जी जान लगा दो, कुछ मत सोचो, हंड्रेड परसेंट हो सकता है, बस बैठ जाओ, एक बार ठान लिया तो अब करके दिखाओ, ठीक है। आने वाले महीनों में बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करना। जो पीछे किया गलतियाँ कि टीवी देख लिया, फ्रेंड्स के साथ घूमने चले गए, इट्स ओके, भूल जाओ सब कुछ। बट अभी जो एक महीना बचा है उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देना है। इसके साथ साथ एक ना सीरीज़ बना रखी है हमने, jee जीतेंगे, जिसमें हमने बहुत सारे स्ट्रैटेजीज बता रखी है, तो उस सीरीज़ को गो थ्रू कर लेना। आई वोंट से कि हर वीडियो को देख लो, बट एक बार गो थ्रू कर लो कि कौन से ऐसे वीडियोज़ हैं। फॉर एग्जांपल उसमें बैकलॉग के वीडियोज़ हैं, टाइम टेबल के वीडियोज़ हैं, रिवीजन के वीडियोज़ हैं, सबका एक बार टाइटल पढ़ लो, क्या पता उसमें कोई ऐसी वीडियो हो जिससे कि तुम्हारी हेल्प हो जाए। अगर होती है तो उसको डेफिनेटली देखना, फॉर श्योर तुमको बहुत फ़ायदा होगा। That's all for today guys, I hope this video helps. Thank you so much for watching. See you in the next video. This is Eclipse Nova signing off. Make sure you subscribe to the channel.